Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज के टाइम पे मोस्टली Bike या फिर Scooter में Digital Instrument Cluster को दिया जाता है और इस Digital Instrument Cluster में हमें Bike या Scooter से जुड़ी हुई बहुत सारी छोटी या फिर बड़ी जानकारी देखने को मिलती है। और ऐसी ही एक जानकारी से हमें ये मालूम चलता है कि Bike या फिर Scooter कितने का Mileage या Average दे रही है। जैसे कि इस डेटा में आप देख सकते हो कि ये जो Bike है वो 100 किलोमीटर चलने के लिए 3.4 लीटर पेट्रोल कंज्यूम करती है। और अगर हम लोग इस डेटा को सिंप्लीफाई करें तो हमें यह मालूम चलता है कि जो Bike है वो 29.41 किलोमीटर का Mileage दे रही है, यानी कि जो मेरी Bike है BMW G310R वो एक लीटर पेट्रोल में 29.41 किलोमीटर चलती है। अब देखिए, सवाल ये है यहाँ पे कि जो Digital Console होता है क्या वो 100% एक्यूरेट Mileage की जानकारी देता है, क्या ये बिल्कुल पूरी तरह से सही होता है कि नहीं होता है, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड देखिए, मोस्टली जब Bike का Mileage निकालना हो तो या तो हम फुल टैंक मेथड का यूज करते हैं या फिर रिजर्व टू रिजर्व मेथड का यूज करते हैं। वैसे इस टॉपिक के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, तो जिन्हें Bike का Mileage सही सही निकालना नहीं आता है वो इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब बहुत आसान लफ्जों में कहना हो तो Mileage का मतलब यही होता है कि एक लीटर पेट्रोल में आपकी गाड़ी कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है, कितना चल पा रही है। अब जिन Bike या Scooter में Digital Console दिया जाता है वहां पे बेसिकली एक सेंसर होता है, वो उसका काम ये होता है, वो ये सेंस करते रहता है कि फ्यूल टैंक के अंदर में कितना पेट्रोल अवेलेबल है और वो इस डेटा को हमेशा जो Bike का ECU है यानी कि जो इंजन कंट्रोल यूनिट है वहां पे भेजते रहता है, जिससे ECU को मालूम चलते रहता है कि कितना क्वांटिटी पेट्रोल का अवेलेबल है। और यही डेटा जो है वो आपको Digital Console में भी लगातार दिखाई देते रहता है, लगातार बढ़ते और घटते रहता है as per petrol availability in fuel tank. अब देखिए, जो दूसरा सेंसर होता है वो होता है व्हील सेंसर, जो लगातार सेंस करते रहता है कि जो Bike का व्हील है, जो चक्का है, उसका कितना बार रोटेशन हुआ है, चक्का कितनी बार घूमा है, और वो भी इस डेटा को लगातार जो ECU है वहां पे भेजते रहता है, जिससे ECU को यह मालूम चलता है कि जो Bike है वो कितना चल रही है, कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है। ये कैसे होता है मैं आपको एग्जांपल के तौर पर समझाता हूं कि मान लेते किसी एक Bike का जो टायर है उसका जो आउटर सरफेस है, जो सरकमफ्रेंस है, हम मान लेते हैं वो एक मीटर का है। तो अगर वो टायर 10 बार घूमेगी यानी कि वो जो टायर है वो 10 मीटर डिस्टेंस ट्रैवल करेगी। इस तरह से हम लोग को मालूम चल जाता है। अगर वो हजार बार घूमी तो इस तरह से ECU काउंट करते रहता है कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है व्हील सेंसर के हेल्प से। अब जो ECU है वो इन दोनों सेंसर से जो भी डेटा मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग जो Mileage है, जो Bike या Scooter का Average है, वो हमें स्क्रीन पे शो करते रहती है। लेकिन ये जो डेटा है, ये जो Mileage या Average है, वो 100% एक्यूरेट नहीं होता है, बिल्कुल सही नहीं होता है। हम कह सकते हैं कि 90 से 95% तक एक्यूरेट ये होता है, क्योंकि यहाँ पे कुछ एरर्स भी इंक्लूड होते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लें हम लोग पहला एरर, बहुत बार क्या होता है कि जब डाउन हिल होता है, जब ढलान होता है, तो हम क्या करते हैं, बहुत बार इग्निशन जो है वो चाबी जो है उसे तो ऑन रखते हैं लेकिन इंजन को बंद रखते हैं और जो हमारा जो ढलान पे हम रखते रहते हैं अपने Bike को ढलान पे रोल ओवर करते रहते हैं, तो ये एक एरर हो गया। इससे भी यहाँ पे तो फ्यूल का कंज्यूम्पशन नहीं हो रहा है, लेकिन व्हील जो है, जो चक्का जो Bike है वो तो आगे मूव कर रही है, डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है। दूसरा क्या होता है कि जब आपकी गाड़ी में जो पेट्रोल है वो एक लीटर से कम होता है, मान लीजिए आधा लीटर या उससे भी कम होता है, तो उस टाइम पे जो फ्यूल सेंसर है वो सही तरीके से 100% एफिशिएंसी से काम नहीं करता है और सही डेटा ईसीयू को नहीं भेजता है। तो दूसरा एरर ये हो गया। तीसरा, बहुत बार क्या होता है कि कई बार हम Bike का जो इंजन है वो स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन Bike को नहीं चला रहे होते, थ्रॉटल लेते रहते हैं या वैसे ही Bike का इंजन स्टार्ट रहता है ट्रैफिक वगैरह में, तो उस टाइम पे भी जो फ्यूल का कंजम्पशन हो रहा है, जो पेट्रोल जल रहा है, वो पेट्रोल सही तरीके से ये जो Mileage ईसीयू के द्वारा दिखाई दे रहा है Digital Console में, उसमें इंक्लूडेड सही तरीके से 100% एक्यूरेसी के साथ नहीं होता है, तो ये भी एक एरर हो जाता है। तो इस तरह से कुछ एरर्स होते हैं जिसके वजह से हम ये कह सकते हैं कि जो Mileage या जो Average Digital Speedometer में दिखाई दे रहा है वो सही तो है लेकिन 100% एक्यूरेट नहीं है, वो आप मान सकते हो 90-95% एक्यूरेट है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि ये जो वीडियो में आपको जानकारी दिया है इससे आपको ये जो Mileage का कंजम्पशन हो रहा है हमारे Bike में उसे समझने में आसानी हुई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.